और इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, Supreme Court ने उन्नीस सौ पचहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार की ओर से Emergency लागू किए जाने को लेकर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। याचिका में Emergency को असंवैधानिक घोषित करने की मांग की गई थी। Supreme Court ने यह कहा कि ये देखना होगा कि पैंतालीस साल बाद Emergency को असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है या फिर नहीं। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता निपुण सहगल जुड़ गए हैं। निपुण, ये पूरा मामला क्या था, समझाइए।
देखिए शिखा, चौरानवे साल की एक महिला है, Veera Sareen उनका नाम है। उन्होंने ये बताया है कि दिल्ली के करोल बाग में उनके पति की कीमती पत्थरों की दो दुकानें थीं जो रत्न रत्न की बिक्री करते थे। Emergency के दौरान अचानक से उनकी दोनों दुकानों पर छापा मारा गया, सारे रत्न उठा लिए गए, पति को गिरफ्तार किया गया और दबाव बनाया गया, जिसकी वजह से वो देश छोड़कर उनको जाना पड़ा। इसके बाद ये सारे पत्थर भी गायब हो गए, कभी इनके पास लौट कर नहीं आए। तो महिला ने पच्चीस करोड़ रुपए का मुआवजा भी मांगा था और कहा था इस तरह से जो उन्नीस महीने तक लोगों के मौलिक अधिकारों का दमन किया गया सरकार की तरफ से Emergency लागू करके, उसे असंवैधानिक घोषित किया जाए। Supreme Court ने मुआवजे वाली बात पर सुनवाई से मना कर दिया है। यही कहा कि पैंतालीस साल के बाद अब इसे तो नहीं सुना जा सकता है, लेकिन इस पर विचार किया जा सकता है कि असंवैधानिक घोषित करें या नहीं करें, क्योंकि जो कुछ भी हुआ वो वाकई में उस दौरान मौलिक अधिकारों का हनन तो हुआ ही था। तो Supreme Court ने केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। सबसे पहले इसी बात पर विचार होगा कि पैंतालीस साल के बाद ये प्रश्न देखा जाना चाहिए या नहीं, लेकिन फिलहाल केंद्र को नोटिस जारी हो गया और केंद्र को जवाब देना है इस बिंदु पर।
तो निपुण, अब अगर केंद्र सरकार को जवाब देना है तो आ, क्या इसकी क्या कुछ प्रक्रिया होती है या प्रक्रिया आगे होगी कि गठन होगा किसी समिति का और फिर ये निश्चित किया जाएगा, ये डिसाइड किया जाएगा?
जी नहीं, जी नहीं, केंद्र सरकार को जवाब दिया है और केंद्र सरकार आप विचार करके इस पर खुद जवाब देगी कि उसे क्या लगता है। उसको दोनों बातों पर जवाब देना होगा। पहली बात तो ये है कि Emergency के दौरान जो चीजें हुई हैं वो उनकी वजह से अब इतने सालों के बाद असंवैधानिक घोषित करने जैसा कदम उठाने की जरूरत है या नहीं।
जी
आ, क्या सरकार ने Emergency के बाद कई कदम उठाए जिसके चलते ऐसी स्थितियां दोबारा ना बने, ये तमाम बातें हैं और केंद्र सरकार अपने विचार रखे।
जी ठीक है ठीक है निपुण, आप अपनी नजर लगातार बना करके रखिए, हम आप तक वापस आएंगे और जो भी जानकारी होगी हम अपने दर्शकों तक पहुंचाएंगे।